हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब सब ठीक होंगे और आज यह थोड़े से मसाले जो मैं घर में तयार करती हूं इन्हें में भून के रख देती हूं जैसे जीरा है साबू जीरा है इसे में भून के पीस लूँगी और यह मेथी और सौंप है इसे भी में पीस के रख देती हूं द करके करके और धर्दरण पीसुंग्hm.. ये था बारीक नहें पीचुंगे कजूब फार्जजा हम दरदरण पीसुंगे। मिर्ची भी मैंने रखे TH democratic मुझहें तुप छिली फ्लाग्स बनाऊंगी। तुदा से बारिक पीशिऊंगी, मैं पीशुलिया है, मिर्चि भोसी है छिली फ्लैक्स मिनने जरोत पर जाती है, मैंने थीज़िय मोमी में थी बीला ने चाहिए, इसलिए थीज़ियर है डबे में डाला मैंने यह थोड़ा सा अभी घरम है और इसलिए डबे में नहीं रखा ऐसे रख दिम्हें अर अब मैं चार रहे हूं सब्जी बनाने यह देखों मैंने तेल रख दिया है इस समें मैंने डाल दिये लॉंग डाल चीनी और तेज ता यह मैंद दिखाना भूल तो आज मैं बना रही हूं चाप और चाप मैंने हलके से वह गरम पानी में उबालें भी ने बस थोड़़ से गरम पानी में साउप कर रहे होंएंगा घार अब मैं डाल दिया जीरगर और मैं इन्हें थोड़ी देर फ्राई करूंगी अच्छे से तेल में तो अब इन्हें थोड़ी हलकी आच में मैं थोड़ी देर फ्राई होने दूंगी यह मैंने जीरे का तड़का मारा है इनमे अब यह हलके से फ्राई होंगी उसके बाद धीमी आच में बस यह होते रहेंग और यह धीमी आच में इसे होने दूंगी क्योंकि अगर तेज आच रखोंगी तो यह नीचे लग जाएगा इसलिए तंदी आच में इधर यह मकेन भी हो गए लगबग भांजा आ रहा है आज कल इसलिए नी तो ज्यादा है भी भी हो जाते हैं और दिन बार बच्चे कुछ न यही कुछ खासे स्पेसल भी नहीं है बना रही है आज वही था थोड़ा मन का चांप की रेसिपी शेयर कर लेती हूं और प्लीज आज मुझसे काफी काफी नए लोग जो जिन्होंने मेरी वीडियो देखी पहली बार मुझे बहुत अच्छा लगा कि वो मुझे कमेंट कर अच्छे अच्छे प्लीज ऐसे ही सपोर्ट देते रहना मुझे और जिन्होंने कल मेरी वीडियो नहीं देखी तो वह प्लीज कल वाली वीडियो देख लेना और देखो यह मकेंस मैंने तल दिये हैं कितने अच्छे लग रहे हैं और यह मैंने अध्रक ग्रेट करके अच्छाते तो उन्हें अच्छा नहीं लगता तो मैंने ऐसे ग्रेट करके डाल दिया है देखो अलका साथ पसी भी होता रहेगा उदर मकेंस भी हो गए हैं और बस तल दिया है इनको यह ठंडी आच में हो रहा है इधर मैंने इसकी प्याज लंबा लंबा काटा है और इने में करारा करूंगी इन यह कुर्कुरे करूंगी ब्याजों को दीखो यह लंगी वो गए हैं इसमें मसाल्य डालूंगी और मसाल भी कुछ जादा ने इसकी डाल दिया मैने नमक अपने स्वादन मेंशा डालना तनिया पाउडर जीरा पाउडर अब दोड़ी सेहल अ और आज मैं इसमें लाल मिर्ची डालूँगी थोड़ा कलर के लिए क्यूंकि थोड़ा देखने में भी अच्छी लगनी चाहिए ना सब जी इसलिए इसलिए यह देखो हमेश क्यूंकि मैंने एखाथ में फोन पकड़ा थे इसलिए मैं सही से मिक्स नहीं कर पा रहे हूं तो म के तो छोड़ा से टेल कम हुआ Iसकि लिए ये तो ईये तो अरह से जलदी हो जाता कि देखो हुग गया है है और यह कुढ मैं इसमें डालूंगे टौड़ा से मसाला पगया है तो आम में इसमें डाल दीं टौड़ मर्सट अमाटर के में त1 औरल बीज-स करके फिर इसमें मैं मलाई डालूंगी यह देखो कि थोड़ा से टमाटर पक जाएगा थोड़ा कच्छा पन निकल जाएगा इसका फिर इसमें जाके मैं मलाई डालूंगी थोड़ी दिर पकने के बाद और यह प्याज मेरा हो गया है थोड़ा-थोड़ा क्यूंकि हलका सा वै काला करोगे तो अगर गैस में इसे काला करोगे तो फिर इसमें कड़वा हो जाता है इसलिए इसे हलका साय से निकालना पड़ता है तो देखो हमें इसे निकाल लूँगी प्लेट में लग से उदर सब्ची भी हो दिये हैं देखो हो चुका है थोड़ा थोड़ा प्लीज मेरी वीडियो को लाइक चरूर करना और शेयर भी करना प्लीज और ऐसा ही अपना सपोर्ट देते रहना मुझे मुझे बहुत अच्छा लगते हैं जो मुझे कमेंट करते हैं मेरी वीडियो को देखते हैं बहुत अच्छा लगते हैं तो सपोर्ट करते रहना प्लीज और लाइक भी करना देखो मैंने इसे निकाल दिया है और यह देखो यह हो चुका है इसे मैं हलका सा करारा करूंगी यह ठंडा होकी अपना आप से करारा हो जाता है यह देखो इदर यह सबजी भी टमाटर का कच्छा पर निकले टमाटर के साथ हो गया है भून गया है अच्छे से थोड़ा सा और पकाऊंगी इसको और यह मैंने थोड़ा डाल दिया है चांप मसाला इसमें थोड़ा चांप मसाला डालके हलका सा पकाऊंगी इसको और थोड़ा देर पक तो यह देखो मैंने डाल डी मलाई-मंलाईाल डाल रही थी वह थुदी से गाडिरी थी भी मैने सिक भी करा उसे मगर नहीं हो पाई हो इसलिए देखो गड़ी तो थोड़े मलाई डाल कि इसे थुदी देर पकाऊंगी अगर आपके पास फ्रेस मलाई है तो आप भी डाल सकते उससे और भी अच्छा टेस्ट आएगा इसका फ्रेस मलाई से तब इससे अच्छे से मीक्स करके थोड़ा दर पकेगा आपको जैसी चाहिए अगर ज्यादा गाड़ी ग्रेवी अच्छी लगती तो आप गाड़ी रख पक जाएगा उसके बाद में इसमें प्याज अच्छे से क्रस्ट करके फिट ढालूंगी इने अच्छे से तोड़के फिट ढालूंगी इसको देखो हो गई है थोड़ी बहुत रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं अच्छा टेस्ट आता है इसका एन देख लूँ यह देखिने में कितना अच्छा लग रहे है अगर मेरे रेसिपी आप लोगों को पसंद reminders तो प्लीं इस अब मैं इसमें थोड़ा सा धनिया डालूंगी और मैंने केवड़ा होता है वो डाला था इसमें मैं दिखाना बूल गई थी यह देखो मैंने डाल दिया था थोड़ा सा पहले से तो मैं दिखाना बूल गई थी इसलिए मैंने अभी दिखा है और बाकी मेरी यह रेसिपी अग खुल मत बोलना, thank you, bye bye